Asus VivoBook 15.6 इंच का लैपटॉप है जो 1600x 768 HD display प्रदान करता है। ये दसवीं पीढ़ी के Intel Core i3 processor द्वारा संचालित है, जिसमें 8 गीगाबाइट मेमोरी और दो सौ छप्पन गीगाबाइट पीसी SSD है। यहाँ इसकी विशेषताओं की समीक्षा है। डिज़ाइन Asus VivoBook में Slate Grey रंग में एक चिकना और आधुनिक डिज़ाइन है। जबकि विशिष्ट डिज़ाइन विवरण भिन्न हो सकते हैं, Asus laptop आमतौर पर एक पतली और हल्की प्रोफ़ाइल को प्राथमिकता देते हैं, जिससे उन्हें इधर उधर ले जाना आसान हो जाता है और चलते फिरते उपयोग के लिए उपयुक्त हो जाता है। दिखाना लैपटॉप 15.6 इंच के डिस्प्ले के साथ आता है, जो 1600 बाय 768 पिक्सल के रिजॉल्यूशन की पेशकश करता है। जबकि यह एक HD resolution है, ये फुल HD से कम है और हो सकता है कि समान स्तर का विवरण और तीक्ष्णता प्रदान न करे। हालाँकि यह अभी भी रोज़मर्रा के कार्यों जैसे वेब ब्राउजिंग, दस्तावेज़ संपादन और मल्टीमीडिया प्लेबैक के लिए देखने का एक अच्छा अनुभव प्रदान करता है। प्रदर्शन Asus VivoBook दसवीं पीढ़ी के Intel Core i3 processor से लैस है। जबकि प्रोसेसर के विशिष्ट मॉडल का उल्लेख नहीं किया गया है, Intel Core i3 processor आमतौर पर सामान्य कंप्यूटिंग कार्यों के लिए विश्वसनीय प्रदर्शन प्रदान करते हैं। वे रोज़मर्रा के उपयोग के लिए उपयुक्त हैं जैसे वेब ब्राउजिंग, वर्क प्रोसेसिंग और मल्टीमीडिया खपत। ग्राफिक्स और मेमोरी लैपटॉप में एकीकृत Intel HD Graphics 5000 है। एकीकृत ग्राफिक्स बुनियादी ग्राफिकल कार्यों के लिए उपयुक्त हैं, लेकिन वे अधिक मांग वाले अनुप्रयोगों और गेमिंग के साथ संघर्ष कर सकते हैं। इसलिए ये लैपटॉप ग्राफिक्स गहन कार्यों या गेमिंग के लिए डिज़ाइन नहीं किया गया है। मेमोरी के संदर्भ में यह 8 गीगाबाइट रैम के साथ आता है, जो एक साथ मल्टीटास्किंग और एक साथ कई एप्लीकेशन चलाने की अनुमति देता है। दो सौ छप्पन गीगाबाइट पीसी SSD तेज स्टोरेज और तेज बूट टाइम प्रदान करता है, हालाँकि इसमें बड़ी फाइलों और एप्लीकेशन को स्टोर करने के लिए सीमित स्थान हो सकता है। Operating system laptop Windows 11 Home in S mode pre installed के साथ आता है। Windows 11 होम उन्नत सुविधाओं और सुरक्षा के साथ एक आधुनिक और उपयोगकर्ता के अनुकूल इंटरफेस प्रदान करता है। हालाँकि ये ध्यान देने योग्य है कि एस मोड में Windows 11 होम विशेष रूप से माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से एप्लीकेशन की स्थापना को प्रतिबंधित करता है। कनेक्टिविटी और पोर्ट कनेक्टिविटी के लिए लैपटॉप वाईफाई और ब्लूटूथ का समर्थन करता है, जिससे नेटवर्क और बाह्य उपकरणों के लिए वायरलेस कनेक्शन की अनुमति मिलती है। बंदरगाहों के संदर्भ में इसमें आमतौर पर यूएसबी पोर्ट, बाहरी डिस्प्ले कनेक्शन के लिए एक HDMI port, एक ऑडियो जैक और एक SD कार्ड रीडर शामिल होता है। ये पोर्ट विभिन्न उपकरणों और बाह्य उपकरणों को जोड़ने के लिए लचीलापन प्रदान करते हैं। कुल मिलाकर Asus VivoBook अपने 15.6 inch HD display, Intel Core i3 processor और 8 गीगाबाइट रैम के साथ दैनिक कार्यों और बुनियादी कंप्यूटिंग जरूरतों के लिए अच्छा प्रदर्शन प्रदान करता है। यह उन यूजर्स के लिए उपयुक्त है जो वेब ब्राउजिंग, डॉक्यूमेंट एडिटिंग और मल्टीमीडिया खपत के लिए बजट के अनुकूल लैपटॉप को प्राथमिकता देते हैं। हालाँकि यह एकीकृत ग्राफिक्स और कम रिजॉल्यूशन डिस्प्ले की सीमाओं के कारण ग्राफिक्स गहन कार्यों या गेमिंग के लिए उपयुक्त नहीं हो सकता है।